हर हर महादेव, आपका sanjeev travel vlog में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी दबा दें, जिससे कि आपको हमारी वीडियो टाइम से मिलती रहे। दोस्तों, आपको पता है केदारनाथ मंदिर का ट्रैक गौरीकुंड से स्टार्ट होता है और जो करीब 16 से 18 किलोमीटर का होता है। दोस्तों, जब आप इसे 16 से 18 किलोमीटर की जब यात्रा आप स्टार्ट करते हैं तो इसमें हमें बहुत सारी परेशानी आती है, हमें बहुत सारी दिक्कत आती है। अगर हम इन परेशानियों को हम पहले ही हमें पता हो हमें क्या क्या परेशानी आने वाली हैं, हम अपने घर से तैयारी करके चलें तो हमारा जो 16 किलोमीटर 18 किलोमीटर का जो ट्रैक है वो बहुत आसान हमारा हो जाएगा, जिसमें हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। बहुत से लोग इसी ट्रैक पर बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है और बहुत ज़्यादा परेशानी भी आती है, जिससे लोग सोचते हैं कि हम केदारनाथ पर अभी इस बार लास्ट हैं, इसके बाद हम यात्रा पर नहीं आएंगे क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमें ट्रैक पर जो हम स्टार्ट ट्रैक करेंगे पैदल यात्रा केदारनाथ की, तो हमें क्या क्या परेशानियाँ आने वाली है और जो ज़्यादातर जो परेशानियाँ आती हैं, जो लोग वहाँ परेशानी में होते हैं, हम उनसे पूछ पूछ के ये हमने परेशानी मालूम करी है कि सबसे ज़्यादा कहाँ क्या परेशानी आती हैं और जो परेशानी मैं आपको बताने वाला हूँ आपको वही परेशानी आने वाली है। लेकिन आपको अगर पहले से पता हो जाएगा कि हमें क्या क्या परेशानी आने वाली है तो आपको और ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी और यात्रा भी बहुत आराम से हो सकती है। तो इसलिए दोस्तों, अगर आप जैसे आप ट्रैक स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट बात होती है वो होती है हमारे जूते, क्योंकि जूते ही हमारे मेन इम्पोर्टेंट होता है। दोस्तों, जूते ऐसे होने चाहिए दोस्तों, मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो बना के दे दी कि हमारे जूते कैसे होने चाहिए, क्योंकि लेदर और जो हमारे वैसे कपड़े के जो होते हैं वो बिल्कुल बेकार होते हैं। इसलिए मैं आप हमारी एक वीडियो देखें जो हमने कंप्लीट बना दी है, क्योंकि महत्वपूर्ण हमारे जूते हैं दोस्तों। इसके बाद में आप बात करते हैं, हम जब हम जूते जूते पहनते हैं तो हम जब चलते हैं तो चढ़ने में तो कोई परेशानी नहीं होती, जब हम नीचे आते हैं तो जो हमारे पैर के जो नाखून होते हैं वो बड़े हो जाते हैं। तो हम इन्हें जो हमारे नाखून होते हैं हम इन्हें नहीं तो काटते हैं और कुछ भी इनका उपाय नहीं करते हैं नाखूनों का। तो सबसे बड़ी हमें परेशानी इसमें आती है, क्योंकि जब दोस्तों अगर आपके नाखून, पैर के नाखून ज़्यादा बड़े होंगे तो जूते में वो अगले वाले हिस्से में लगेंगे, जिसकी वजह से आपकी जो उंगलियां हैं वो सूज जाएंगी, इनमें दर्द होगा और चलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। जो इनकी नोक होती है आगे वाली, इनमें जाके आपके जो नाखून होते हैं वो लगते हैं और इसकी वजह से आपके पैर में सूजन आ सकती है और चलन में दिक्कत हो सकती है चलने में। तो इसलिए आप सबसे पहले तो घर से ही अपने हाथों के और अपने जो आपके पैर होते हैं, पैरों के बिल्कुल नाखून साफ़ कर देना, बिल्कुल छोटे छोटे, बिल्कुल ख़त्म, जिसको नाखून बढ़ने में आपको परेशानी ना आए। अगर आपके नाखून अगर बड़े होंगे तो आपको बहुत ज़्यादा परेशानी देखने को मिल सकती है, इसलिए आप नाखून बिल्कुल साफ़ करके चलें दोस्तों।
इसके दौरान केदारनाथ मंदिर की ट्रैकिंग करने के दौरान आप अपना सिर्फ ज़रूरी सामान लेकर जाएं, क्योंकि बाकी सामान सोनप्रयाग या गौरीकुंड के किसी लॉकर रूम में आप रख दें। केदारनाथ मंदिर की ट्रैकिंग के दौरान आपके पास जितना कम सामान रहेगा, आप उतने ही समय में और उतनी ही आसानी से मंदिर के ट्रैक को पार कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों, केदारनाथ मंदिर की ट्रैक स्टार्ट करने से पहले आपको गौरीकुंड से एक स्टिक खरीद लेनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि स्टिक बहुत ज़रूरी है दोस्तों। आप किसी भी उम्र में हो, आप सोलह, सत्रह, अठारह साल की उम्र में हो या आप तीस, बत्तीस साल की उम्र में हो, आपको स्टिक या छड़ी खरीद लेनी चाहिए दोस्तों, जिससे आपको चलने में, बहुत से लोग ऐसे होते हैं, हम सत्रह अठारह साल के लोग लड़के हैं, हमें आराम से दिक्कत नहीं होगी, हम आराम से। दोस्तों बहुत सी जगह ऐसा होता है जहाँ रफ्टन होती है, बारिश के पानी की वजह से, झरने के पानी की वजह से हम पे चल चला नहीं जाता बिल्कुल भी, तो इसलिए हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो इसलिए आप जब यात्रा कर रहे हो तो यात्रा स्टार्ट करने से पहले आप अपने पास छड़ी या स्टिक लेना बहुत ज़रूरी बात है दोस्तों, क्योंकि इससे ही आप यात्रा कंप्लीट कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद हम दोस्तों बात करते हैं, जैसे ही हम ट्रैक पर चढ़ें तो आपके अपने पास पानी की बोतल बहुत ज़रूर होनी चाहिए दोस्तों। और पानी की बोतल ऐसा नहीं कम से कम चार पाँच लीटर पानी रख लीजिए, क्योंकि आपको रास्ते में पानी मिलेगा ज़रूर, आपको बाथरूम की सुविधा मिलेगी, आपको फ्रेश होने की सुविधा मिलेगी, रास्ते में आपको पानी की सुविधा मिलेगी दोस्तों। इसलिए आप केवल एक आध लीटर पानी ही लें दोस्तों बस। मैं इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों आपसे एक लीटर पानी के लिए, अगर आप ज़्यादा पानी रखोगे अपने पास तो आपको ट्रैक करने में दिक्कत होगी, क्योंकि पानी वजन हो जाएगा ज़्यादा। इसलिए आप केवल एक लीटर पानी रखें। जैसा आपका ख़त्म हो जाए तो थोड़ी थोड़ी दूर पे झरने हैं पानी के, आप वहाँ से पानी भर सकते हैं, क्योंकि अगर आप ज़्यादा पानी भरोगे तो आपको इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। तो इसलिए आप अपने पास पानी की बोतल केवल एक लीटर की रखें, इसलिए आपको ज़्यादा पानी रखने की आपको ज़रूरत नहीं है। फिर हम बात करते हैं, जब हम ट्रैक स्टार्ट करते हैं तो अपने पास खाने पीने का ज़्यादा सामान ना लेकर जाएं दोस्तों। बहुत से लोग ऐसे होते हैं अपना खाना पीने का जितना भी घर से सामान लेकर आते हैं सब बैग में धरा और तुरंत चल दिए, क्योंकि दोस्तों जितना आपके पास खाने पीने का सामान होगा दोस्तों वो आपको उतनी ज़्यादा परेशानी, क्योंकि वज़न ज़्यादा होगा और चलने में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। केवल इतना सामान ले जाएँ, कुछ आपके बिस्कुट हो गए, कुछ आपके चिप्स हो गए, या थोड़ा बहुत वैसे आपको रास्ते बीच में आप बैठ के खा सकते हैं। मोटा मोटा खाने पीने का सामान ना ले जाएं, क्योंकि दोस्तों रास्ते बीच में आपको होटल, खाने पीने की चीज़ें बहुत कुछ मिलेंगी, आप तुरंत नगद कर लेकर खा सकते हैं। क्योंकि इससे फ़ायदा दोस्तों ये होगा कि जो आप ट्रैक स्टार्ट करो kedarnath yatra का, तो आपको वजन की जो परेशानी है वो आपको ना झेलनी पड़ेगी। तो इसलिए आप अपने बैग में केवल थोड़ा बहुत सामान लेकर चलें दोस्तों बस। दोस्तों फिर अब हम अगली बात करते हैं कि जैसे ही आप स्टार्ट ट्रैक करोगे तो आप थोड़ी थोड़ी देर पर आप अपना पानी पिएँ, ज़्यादा पेट भर कर बिल्कुल पानी न पिएँ, थोड़ा थोड़ा पानी पीकर चलें। और एक साथ अब जैसे आपके अठारह किलोमीटर है आपकी ट्रैक, तो आप एक साथ आप इसको पार बिल्कुल ना करें। बहुत से होते हैं एक सांस में चलते रहते हैं चलते रहते हैं दोस्तों, इससे आप बिल्कुल थकान में आ जाओगे और आप जाते जाते रास्ते बीच में ही बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाएगी, आपको पैर दर्द करने लग जाएंगे। इसलिए आप थोड़ा थोड़ा चलें, जैसे ही आपको लगे कि हम थकने वाले हैं तुरंत आप बैठ जाएं और बैठ फिर थोड़ा बहुत आराम करें, फिर चलें बैठ जाएं, थोड़ा चलें बैठ जाएं। आप ऐसे ट्रैक आराम से कर सकते हैं। क्योंकि इसमें फ़ायदा ये है दोस्तों कि अगर क्योंकि आपके पास पूरा दिन पड़ा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अगर आप एक साथ चल के आप केदारनाथ मंदिर पहुंच जाओगे और आप फिर आपको दर्शन करने जैसे लौटोगे तो आपको बहुत ज़्यादा परेशानी देखने को मिल सकती है। इसलिए आपका जो आने का जो यात्रा है और आने का जो प्लान है जो आपका नेक्स्ट डे का, वो भी आपका बिगड़ सकता है। तो इसलिए आप धीरे धीरे चलें। आप मान के चलो एक या दो किलोमीटर पार करा, फिर थोड़ा सा रेस्ट करा, एक दो किलोमीटर और चले, थोड़ा थोड़ा रेस्ट करा, तो ऐसे आप आराम से मंजिल पहुंच सकते हो। इसमें भी आनंद है और आप पहाड़ों की और झरनों के आराम से नज़ारे लेते हुए आराम से ट्रैक करें और बीच में कोई पेट भर बिल्कुल ऊपर तक ना खाएं, क्योंकि बहुत से ऐसे हैं एक साथ जैसे भूख लगी ऊपर तो पेट भर लेते हैं, फिर इसमें चलने की दिक्कत होती है और फिर चलने की दिक्कत से आपको फ्रेश होने की बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो इसलिए आप थोड़ा थोड़ा खाते हुए चलें, इसमें ही आपका मज़ा है। बाबा केदारनाथ के भी आराम से आपके दर्शन हो जाएंगे एंजॉय करते करते। हर हर महादेव दोस्तों। आगे हम बात करते हैं और दोस्तों मैंने आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि जैसे ही आप यात्रा करते हो, यात्रा से आप जैसे ही आप घर से यात्रा करने स्टार्ट करते हो तो आपके पास अपना जो मेडिकल किट है वो अपने पास होना चाहिए। जैसे ही आप अपना गौरीकुंड से स्टार्ट करो kedarnath yatra, तो आपको कम से कम इनो हो गया, अपने सिर दर्द की, पेट दर्द की दवा आपके पास होनी बहुत ज़रूरी है दोस्तों। हो सकता है कि आगे आपको मेडिकल ना मिले, या हो सकता है कि आपको एक या दो किलोमीटर आगे मेडिकल मिले और आपको या एक दो किलोमीटर पहले से आपको दिक्कत हो जाए, तो आपके पास दवा होनी चाहिए। इसलिए आप अपने साथ दवा लेकर ज़रूर चलें, बहुत इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों ये। दोस्तों मैंने आपको एक वीडियो बना के दी थी कि हम क्या-क्या सामान लेके जाएं। मैंने इसमें आपको बताया था आपके पास माचिस हो गई, टॉर्च हो गई, मोमबत्ती हो गई, आप इन चीज़ों को ज़रूर लेके जाएं क्योंकि इमरजेंसी में ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा सहायता करेंगी। इसलिए आपके पास टॉर्च होनी चाहिए, माचिस, लाइट, इनमें से कुछ भी एक चीज़ या जो भी आपके जितने भी चीज़ पड़े आप अपने साथ इन सामान को रख सकते हैं। और आपको अच्छे से मालूम होगा कि पहाड़ों को बारिश की संभावना बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए आप अपने साथ हमेशा रेनकोट या आपके छाता अपने साथ ज़रूर रखें दोस्तों, क्योंकि ये चीज़ कभी बारिश हो सकती है। इसलिए आप अपने पास इन चीज़ों का ज़्यादा ध्यान रखें क्योंकि आपके पास छतरी या रेनकोट होना बहुत ज़रूरी है। केदार केदारनाथ मंदिर की ट्रैकिंग करने के लिए आप अपने पास एक चप्पल ज़रूर रखें, एक जोड़ी चप्पल अपने पास ज़रूर रखें ताकि ट्रैकिंग के दौरान बारिश पड़ने पर आप अपनी चप्पल पहन सकें दोस्तों। क्योंकि ऐसा होता है कि अगर आपके जूते भीग जाते हैं या किसी वजह से कुछ परेशानी जूतों में आ जाती है तो आप अपनी चप्पल ने जो आपके पास एल, एक जोड़ी चप्पल हैं उन्हें आप पहनकर चल सकते हैं दोस्तों। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि अगर आप यात्रा पर जा रहे हो तो पहले जो मेन मेन इम्पोर्टेंट बात है वो आप ध्यान कर लें, क्योंकि कुछ छोटी छोटी बात होती हैं जो आपको बहुत महत्वपूर्ण यात्रा करवा देती हैं दोस्तों। क्योंकि आपको अगर छोटी छोटी बात रहूँगी तो आपको यात्रा बहुत आराम से हो जाएगी। और जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आप किसी भी यात्रा पर चला जाइए, चले जाइए, char dham Yatra, kedarnath yatra, वैष्णो देवी यात्रा, आपको हर चीज़ में ये परेशानी देखने को मिलेगी। अब जो चीज़ मैंने आपको बताई इन्हें आप फॉलो करें और आराम से अपनी यात्रा करें। कुछ चीज़ मुझसे छूट गई हो तो दोस्तों माफ़ करना, क्योंकि अगर कुछ ये चीज़ मुझे और याद आएंगी अब क्या क्या परेशानी यहाँ हो सकती है, क्या क्या अब प्रेजेंट में हो रहा है सितंबर अक्टूबर में, तो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो बना के दूंगा दोस्तों। हर हर महादेव दोस्तों।